अस्सलाम वालेकुम सेवन्थ क्लास। कैसे हैं स्टूडेंट्स आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग जो अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। बेटा आज हमारा English A का स्टेप का फर्स्ट लेक्चर है, जिसमें हम अपने यूनिट नंबर टू का लेसन नंबर वन जो है उसकी ट्रांसलेशन और रीडिंग पढ़ेंगे। And the name of the unit number two is War and Peace and the name of the lesson is Origami or Paper Cranes of Peace. इसमें सबसे पहले जो है ये आपके कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग है जो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। ये मैं आपको पहले पढ़ के बता देती हूँ ताकि आप आसानी से इस चैप्टर की ट्रांसलेशन को समझ सकें। First word is cranes. Cranes means कागज़ के सार्स। लेजेंड, लेजेंड मीन कहानी। प्रेगनेंट दर्दनाक। कन्वेंशनल रवायती। क्योरेबल काबिल इलाज। करेजियस बाहिम्मत। कोलैप्स गिर जाना। कॉन्टिमिनेशन आलूदगी। एट्रोसिटी जुल्म। डिटरमिंड पुरअज़्म। अनवेल निकाब कुशाई। इंस्क्राइब कुंदा होना। एक्सटिंग्विश्ड बुझा देना। एलिमिनेटेड मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना। ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग थे बच्चों, इनको आप ध्यान से पढ़िएगा ताकि आप आसानी ट्रांसलेशन को समझ सकें। अब जो है मैं लेसन को रीड आउट करना शुरू करती हूँ, साथ में इसे ट्रांसलेट करूँगी। ये पेज नंबर ट्वेंटी एट पे आपका लेसन है, नॉन फिक्शन यानी गैर अफसानवी अदब, origami. Origami is the very ancient Japanese art of paper folding. अब ओरिगेमी जो है ये जापान का एक बहुत ही पुरानी पेपर कागज़ को तह लगाने की रिवायत है। It actually began in China. इसका दर हकीकत इसका आगाज़ जो है ये चाइना से हुआ। But spread to Japan by the six century, मगर छठी सदी तक ये जापान तक फैल गया। Since it when it has become an important part of Japanese culture, और तब से ये जापानी सकाफ़त का एक बहुत ही अहम हिस्सा बन चुकी है। Paper butterfly, uh, butterflies made for wedding to symbolize the bride and the groom are just one example of the many traditional origami figures evolved over the centuries. दूल्हा और दुल्हन की अलामत बनने वाली शादियों के लिए बनाई जाने वाली कागज़ी तितलियाँ ओरिगेमी की इन रिवायती अशकाल की महज एक मिसाल हैं जो सदियाँ गुजरने के बाद सामने आई है। यानी ओरिगेमी से बहुत कुछ बनाया जा सकता है। Origamist today experiment with new materials such as film transparency and create fantastic creations from the single sheet. और आजकल जो नए ज़माने के ओरिगेमी के फ़नकार हैं वो बहुत से नए मवाद जैसे कि फ़िल्म ट्रांसपेरेंसी है, इससे इस पे अपने तजर्बात करते हैं और फिर वो एक सिंगल कागज़ से, एक सिंगल शीट से बहुत सी हैरान कुन चीज़ें बना लेते हैं। Schaefer, a contemporary American origamist, has created a model of the Star Trek spaceship Enterprise which takes 72 diagrams, 11 pages of instructions and a week to make. और मौजूदा ज़माने का एक अमेरिका का ओरिगेमी का फ़नकार शेफर नामी, जिसने स्टार ट्रेक इंटरप्राइजेज़ के खलाई जहाज़ का, खलाई जहाज़ इंटरप्राइज़ का मॉडल बनाया, जिसमें बहत्तर जिसमें शक्लें हैं और उसमें हदायत के ग्यारह सफ़ात हैं और इसको बनाने में एक हफ़्ता लगता है। But all origamist abide by the two essential rules of origami neither scissor nor glue is to be used मगर ओरिगेमी के जितने भी फ़नकार हैं वो इसके दो बुनियादी असूलों की पासदारी करते हैं और वो है कि ना तो इसमें कागज़ इस्तेमाल किया जाता है और ना ही इसमें गोंद जो है वो इस्तेमाल की जाती है। अब बच्चों, हमारा जो बाकायदा चैप्टर है, ये हम शुरू करते हैं। This chapter is consist of six paragraphs इसके छः पैराग्राफ्स हैं जिनमें से जो है वो हम आधे जो है आज कंप्लीट करेंगे और बाकी के हाफ जो हैं इंशाल्लाह हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। The paper cranes of peace अमन के कागज़ी सार्स। Paragraph number one There is a Japanese legend which says that whoever folds 1000 origami cranes will live a long life. ये एक जापानी रिवायत है, एक जापानी कहानी है, जिसमें ये कहा जाता है कि जो कोई भी ओरिगेमी के एक हज़ार सार्स, अमन के सार्स बनाएगा, वो तवील उम्र पाएगा, यानी वो बहुत लंबी ज़िंदगी जिएगा। This legend took on a new and poignant significance in 1955 with the death, uh, with the death of a 12-year-old girl in Japan, Sadako Sasaki, who was born in 1943. और इस रिवायत को बहुत और ज़्यादा नई और बहुत एक दर्द भरी अलमिया किस्म की अहमियत 1955 में हासिल हुई, जब एक जापान में एक 12 साल लड़की जिसका नाम सदाको सासाकी था और वो 1943 में पैदा हुई, उसकी मौत वाक़ हो गई 1955 में। उसकी मौत से इस रिवायत को एक और ज़्यादा अलमिया सी अहमियत जो है वो मिल गई। किस तरह मिल गई ये हम आगे पढ़ते हैं। पैराग्राफ नंबर टू में, towards the end of the World War Two in 1945 the United States of America decided to use an entirely new untested weapon to force Japan to surrender. 1945 में जब दूसरी जंग अज़ीम तकरीबन ख़त्म होने वाली थी, अपने इख्तिताम के नज़दीक थी, तब अमेरिका ने जापान को हथियार डालने पर मजबूर करने के लिए वहाँ पर एक बिल्कुल नया और नौ आज़मूदा हथियार, यानी जिसे पहले कभी कहीं भी इस्तेमाल नहीं किया गया था, वो उसने वहाँ पर इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया ताकि वो जापान को अपने आगे हथियार डालने पर मजबूर कर सके। On 6 August 1945, a B-29 bomber dropped the world's first atomic bomb on Hiroshima, a city which had until then experienced very little conventional bombing. और 6 अगस्त 1945 को बी उनतीस नामी एक बम्बार तैयारे ने दुनिया का पहला एटम बम हिरोशिमा पर मार गिराया। हिरोशिमा जापान का वो शहर है जिसे उस वक्त तक रवायती बमबारी का कोई ख़ास तजर्बा जो है वो हासिल नहीं था। The atomic bomb exploded at 8:15 a.m. 580 meters above the city center.
ये एटम बम शहर के दरमियान में 580 मीटर के से ऊपर सुबह सवा आठ बजे जो है उसे वहाँ फेंका गया, फाड़ा गया। Tens of thousands of people were killed instantly by the blast. हज़ारों लोग एकदम से इस धमाके की वजह से, इस बम के फटने की वजह से मर गए। And the death toll rose to between one hundred and eighty thousand and two hundred thousand over the following years as the terrible after effects of the atomic bomb claimed the lives of hundreds of thousands of people. इसमें बाद के आने वाले सालों में मौत की, लोगों के मरने की जो शरह है वो एक लाख अस्सी हज़ार और दो लाख के दरमियान पहुंच गई, क्योंकि एटम बम के बाद के खौफनाक जो असरात थे उसने लाखों लोगों की जान ले ली। Now paragraph number three. Just one of these victims was Sadako Sasaki. यहाँ से अब उस बच्ची की कहानी शुरू होती है जिसकी मौत के बारे में हमने पहले पैराग्राफ में पढ़ा था कि 1943 में पैदा होने वाली ये बच्ची 1955 में इसकी मौत वाक़ हो गई। यहाँ से उस बच्ची की कहानी शुरू होती है कि इन इस एटम बम का जो जितने लोग शिकार हुए उन्हीं में से एक शिकार ये बच्ची सदाको सासाकी नामी थी। She was a healthy, athletic and lively child until one day when she was practicing for a big race, she was overcome by dizziness and collapsed. कि ये बच्ची बहुत ही सेहतमंद, मुतहर्रिक और ज़िंदगी से भरपूर थी। कब तक? तब तक कि जब एक दिन वो एक बड़ी दौड़ में हिस्सा लेने की प्रैक्टिस कर रही थी, मश्क कर रही थी कि उसे एकदम चक्कर आए और वो बेहोश होकर गिर पड़ी। She was found to be suffering from leukemia, cancer of the blood, a direct result of contamination by the atomic bomb when she was just two years old. और उसमें ल्यूकेमिया यानी जो खून का सरतान है उसकी तशख़ीस हुई कि उस बच्ची को खून का सरतान था जो कि उस एटमी धमाके की आलूदगी का बराह रास्त नतीजा था, जिसका शिकार वो बच्ची उस वक्त हुई जबकि उसकी उम्र सिर्फ दो साल थी। Nowadays, many kinds of childhood leukemia are curable, but in Japan in the 1950s, it was called the atom bomb disease and known to be fatal. आजकल कैंसर की बच्चों में जो कैंसर की बहुत सी अक़साम है वो काबिल इलाज हैं, मगर 1950 में जापान में इस बीमारी को एटम बम की बीमारी कहा जाता था और इसे नहायत मोहलिक और ख़तरनाक समझा जाता था। बच्चों, ये आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर में हम नेक्स्ट लेक्चर में हम इस चैप्टर की कंप्लीट ट्रांसलेशन जो है वो करेंगे। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।